वीदी के साथ बदलते भर की शाथ वीदी के साथ बदलते भर की शाथ मैं अदुती शर्मा आप सभी का स्वागत करते हूँ लेकिन आईए कारक्रम की शुरुआत करते हैं हम योचना के साथ के साथ. लेकिन वही बारिश बेमौसम हो जाए तो फिर तबाही का मनजर दिखाती है। लेकिन क्यों रहे किसान के घर के खुशियां प्रकृती पर निर्फाय। जब बन सकता है वो आत्म निर्फाय। किसानों को प्रकृतिक आपदाओं की वजह से फसली नुखसान होनी की स्थिती को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने 2016 में प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना की खुशना की। इस बीमा योजना का उद्देशे विभिन प्रकार की प्राकृतिक आपदाओं जैसे ओले गिरना, जल भराव, बाढ़ का आना, बादल भटना, प्राकृतिक रूप से आग लग जाना, भूस खलन, चक्रवाती तूफान, बे मौसम बारिश, फसल की बीमारिया, आकाशी ब यानि पूरे फसल जक्र का सुरक्षा कवच, पहली बात तो ये समझे कि अगर आप अधिसूचित फसलों की खेती करने वाले किसान हैं, तो आप फसल बीमा के लिए पात रहें, इसमें काश्टकार किसान और बटाईदार सहित सभी किसान शामिल हैं, अनाच, तलहन, दिलहन और कुछ वार्शिक वार्णिजिक फसलों को बीम एफबीवाई के अंतरगत कवर किया जाता है, ये दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी और कामियाफ फसल बीमा योजना है, केंद्र सरकार और राज़ सरकारों के अलावा, 18 बीमा कमपनिया, 540 बैंक तथा 45,000 जन सिवा और किसनों तक पहुचाने में कारिराथ हैं, इस योजना में प्रीमियम कम होने के काराण सभी स्थर के किसान इसका लाब ले सकते हैं किसानों के लिए योजना कितनी लाबदायक है इस बात का अंदाजा इससे ही लगाया जा सकता है कि 2016 में योजना की शुरुवात के बाद पहले तीन सालों में किसानों ने प्रीमियम के रूप में 13,000 करोड रुपे का भुखतान किया जबकि अब तक फसलों के नुफसान के क्लेम के रूप में उन्हें 60,000 करोड पे मिल चुके हैं यानि जमाराशी के मुकाबले साड़े चार गुना अधिक राशी दावों के रूप में प्राप्त हो चुकी है अब तक हर साल खरीफ और रभी के मौसम के दोरान पाँच करोड से भी अधिक किसान इस योजना से चुड़े हैं 2020 के लिए बीमा करानी की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है पंजी करण की कटाउफ दिथी हर राज में अलग-अलग तैग होती है अपने क्षेत्रों या गावों के अधिसूचित फसलों की सूची बीमित राशी एवं कटाउफ दिथी की अधिक जानकारी के लिए आप निकटतम क्रिशिय अथिकारी, जन सिवा केंद्र एवं बीमा कंपनी के प्रतिनिधी से संपर्क करें www.pmfby.gov.in पर लॉग इन करके या फसल बीमा एप, क्रॉप इंशुरेंस एप का उप्योग करके अपनी फसल के नामांकन के लिए आवेदन किया जा सकता है नामांकन के लिए इन दस्तावेजों की जरूरत होती है नवीनतम आधार कार्ट, मुबाइल नंबर, बैंक खाता विवरं, भूय भिलेग दस्तावेज जिसमें जमीन के कागजात और राजी सरकार द्वारा निर्देशित कोई भी अन्य दस्तावेज कैसे मिलेगा फसल नुकसान होने पर दावे का फुकता PMFBY योजना में बीजों की बुआई से लेकर फसल कटाई के बाद सुखाने के उद्देश से खेतों में 14 दिनों तक फैलाई जाने वाली फसलों के पूरे फसल चक्र के तौरान जोखिम के कवर को प्रदान करता है स्थानिय आपदा के कारण या अगर फसल कटाई के बाद बीमित फसलों को प्रकृतिक आपदा से नुकसान होता है तो बीमित किसान को 72 घंटे के भीतर इसकी सूचना बीमा कमपनी, बैंक या फिर राजसरकार के अधिकारियों या बीमा कमपनी के टोल फ्री नंबर पर देना आवशक है जो खिमों में उपजहानी का आकलन फसल कटाई प्रयोगों के आधार पर किया जाता है आपदा के कारण हुए नुकसान पर किसान को बीमा कमपनी द्वारा क्लेम राशी का उचित भुकतान मिलता है क्लेम राशी का भुकतान सीधे किसान के बैंक खाते में किया जाता है शिकायत निवारन के लिए किसान, बीमा कंपनी, निकटतम बैंक शाखा या ब्लॉक या जिला क्रिशी कारियाले में संपर्क कर सकते हैं वो अपनी शिकायतों के लिए जिला और राजस्तरिय शिकायत निवारन समीती तक भी पहुँच सकते हैं दरसल पहले सभी रिणी किसान जो बैंकों या वित्तिय संस्थानों से मौसमी क्रिशी रिण या केसी सी का लाब उठा रहे थे उन्हें अनिवारे रूप से इस योजना में शामिल किया जाता था लेकिन फरवरी 2020 में किसानों के हित में नामांकन प्रक्रिया में एक बड़ा बदलाव करते हुए अब इस योजना को सभी किसानों के लिए स्वेचिक कर दिया गया है प्रधान मंत्री फसल दिमा योजना किसानों को उनकी मेहनस से उगाई फसल को सुरख्षित करके दिश को आत्म निर्वर बनानी कि दिशा में एहन कदम साबित हो रही है जब किसान बढ़ेगा प्रकृती निर्भरता से आत्म निर्भरता कियो तभी तो बनता है आत्म निर्भर राश्ट किसान भायों बहनों हमारी सरकार की महत्वपुन योचनाओं में से एक है प्रधान मंत्री फसल बीमा योचना हमारे देश के प्रधान मंत्री भी इस योचना की प्रती जागरुकता पहलाने का कारे करते रहते हैं हमारे किसानों को प्रुचसाहिद करते रहते हैं इसी संदर्ग में क्या कुछ कहा है हुनोंने आई आपको दिखाएं किसान की फसल तैयार होने के बाद खेट से बाजार जाने के बीच में ही अगर कोई बहुत बड़ी आपदा आ गई और फसल बरबाद हो गई तो उसको भी बीमा देने की योजना हमने बनाई पानी भर जाये तो उसको भी मा अरे किसान खेत में वाई कर दें शोइंग कर दें और सोचता है कि 15 जुन को बारिस आएगी 20 जुन को आएगी जुलाई में आएगी अगस्त में आएगी लेकिन बारिस नहीं आए तो भी भारत सरकारने ऐसा भी कि तो भी किसान को मिनिमाम प्राइस मिल जाएगा ताकि उसकी साल बरबाद न हो जागा इसी के साथ कारिक्रम में वक्त चला है एक छोड़े से ब्रेक का आप कहीं मजा आए देखते रहे कारिक्रम सरकार आपके साथ और बने रहे दूरदाशन किसान पर रो सबसी का स्वाद पराए और घरवालों का प्यार पाए गोल्डी सबसी मसाले जहां जाये रिष्ट बदाए गोल्डी मसाले रेके बाद उदाशन किसान किसान के कारिक्रम सरकार आपके साथ में आप सभी का फिर से स्वागत किसान भायों बेहनों प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना एक बहुत ही महत्वपोर्ण योजना है इसमें किस तरह के बदलाव हो रहे हैं किसानों के लिए कौन सी सहूलियते लाई जा रही हैं आए जानकारियों के लिए रुख करते हैं हमारे विशेशग्य का आज का हमारा सरकार आपके साथ बहुत ही खास है आज हम बात करेंगे सरकार की एक बहुत ही महत्वकांग्शी योजना के बारे में जो आपकी फसलों को सुरक्षा कवच प्रधान करती है जिहां हम बात कर रहे हैं प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना की कई वर्षों से इस योजणा का क्रियानवन किया जा रहा है लेकिन बदलते समय के साथ-साथ इसमें कई बदलाव भी हो रहे हैं जिनके बारे में जानकारी हसल करना बहुत सरौरी है और यही एहम जानकारी आहम तक पहाचाने के लिए हमारे विशेश महमान हमारे साथ उपसित हैं आये परीचे करवादे आयेस ओफिसर रुटेश चोहान जी हमारे साथ उपसित हैं बता देए मुख्य कारिकारी अधिकारी हैं प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना में सार बहुत-बहुत सबागत है आपका कारिकुम सरकारी के साथ बहुत-बहुत अन्यवाद प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना कई वर्षों से क्रियानवित की जा रही है और सफलता भी इसने हासिल की है कई लाखों करोडों के साने से जुड़े भी हैं तो अभी तक के बारे में क्या कहेंगे सफर के बारे में देखे प्रधान मंत्री फसल बीमा योजना जो है वो 2016 से देश में क्रियानवित की गई और तब से लेकर आज तक बहुत ही अच्छा कारे जो है वो फील्ड में करने को मिला है किसानों के लिए ये अपनी फसल की सुरक्षा के लिए और किसान की आए की सुरक्षा के लिए एक बहुत ही एहम कदम भारत सरकार द्वारा लिया गया है जिसमें बड़ी कम प्रीमियम पे पूरा कवरिज जो है वो किसानों को मिलता है तो हमारे से लगातार किसान इसमें जो जुड रहे हैं और बढ़ रहे हैं और मुझे खुशी है ये बताते हुए कि पिछले वर्ष हमने देखा पिछले कुछ वर्षों में शायद कुछ कमी भी आई थी कुछ स्टेट्स छोड़के गए थे लेकिन पिछले वर्ष हमने देखा कि 21 प्रतिशत की वृद्धी एन्रोल्मेंट में एक ही वर्ष में देखने को मिली तो उससे भी जादा खुशी की बात ये है कि जो नॉन लोनी किसान हैं हमारे वो लगबख 26 प्रतिशत हुआ करते थे अब वो लगबख 40% के आसपास पहु ये योजना अब और सफल होने के कदार पर है बलकुल अभी तक तो सफलता पूरुवा क्रियानवित की जा रहे हैं और भी ज्यादा इसमें उमीद है जिसे आप इछले बर्ष के यांक्रियां पर बता रहे हैं कि वृद्धी होती जा रही है जाद से जादा किसान इसे चु देखे ये जो करियानवन है वो राज्यवार किया जाता है तो हर एक राज्य जो है वो अपने हिसाब से इसमें टेंडर्स बुलाता है कंपनी की सिलेक्शन करता है और इंशोरेंस कंपनी को सिलेक्ट करने के बाद एक कट-off डेट तक क्या बलते लोगों की अन्रॉल्मेंट की जाती है तो इस वर्श क्यूंकि टेंडर साइकल का वर्ष ता तो कुछ राज्यों में थोड़ा सा विलंभ हुआ उस प्रक्रिया को पूर्ण करने में तो उस विलंभ को देखते हुआ और किसानों की सहुलियत को देखते हुए महारत सरकार ने अलग-लग राज्यों में इसकी जो cut-off date है, उसको थोड़ा-थोड़ा बढ़ाया है, तो अलग-अलग states के लिए वो अलग-अलग रहती हैं, off the cuff मुझे ऐसा याद नहीं है, बढ़ाया गया है। राज्य बढ़ाया गया है। हमारे इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं, जो संस्थाने वहां पर जाकर भी जानकारी ले सकते हैं, लेकिन अब घर बैटे बैटे ही mobile app के जरीय भी तो जाना जा सकता है, उस mobile app के बारे में बाप बताएं। देखे हम हमारे शुरू से ही कोशिश रही है कि फसल बीमा योजना में जितने तक्नीक का प्रयोग किया जा सके। उसी कड़ी में अभी रिसेंटली एक aid mobile app लाए गया है। उससे पहले भी प्रदानमंत्री फसल बीमा योजना का अपना एक mobile app चलता है, प्रोटल भी है, लेकिन aid mobile app जो है अभी माननिये कृशी मंत्री ने लाँच किया। उसके द्वारा हमारी ये कोशिश रही कि अभी तक बैंक या CSC में जाकर ही आप enrollment करा सकते। तो ये ऐसे संस्थान थे जो कि किसान को अपनी एक पूरी ध्याडी थाइप खतम करके वहाँ जाकर enrollment कराना पड़ता था। लेकिन अब इंटर्मेडरी जो इंशोरेंस के इंटर्मेडरी हैं उनके लिए ये एक एप लाँच किया गया है तकि वह किसानों के घरदवार जाकर enrollment करा सके। और मुझे खुशी है बताते हुए कि इसी सीजन में जिस दिन जब से वह launch हुई है तब से इस एप के ऊपर लगभग एक लाख साथ हजार के आसपास application enrollment की जा चुकी है और 90,000 hectare का area जो है इसमें enroll हो गया तो यह वो उस तरह की सरकारी अप नहीं है कि एक बार आई और फिर पता ही नहीं चला कहां गई तो लगातार इसमें हम enrollment हो रहा है इस योजना में अगर हमारे किसानों के कोई सुझाव होते हैं तो उसके लिए वो कहा संपर कर सकते हैं इसके बारे में क्या कहेंगे दिखिए हमारा पोर्टल जैसा कि आपको बताया है वो बिलकुल लाइट चलता है और हम सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पे भी काफी active हैं और किसानों से सुझाव लेते रहते हैं इन ही सुझावों के चलते हमने कुछ अपने बदलाब भी किया है हमारी तरफ से कोशिश यह भी रही है कि हम एक कोशिश यह कर रहे हैं कि पैन इंडिया एक single number की help line लाई जाए जिसमें की पूरे देश में एक ही number हो और उस number पे किसान अगर call करें तो उनका सुझाव भी और उनकी जो complaints भी रहती है शिकायते जो अगर company के विरुद है किसी और के विरुद है तो उनकी भी हम recording करें तो उसका हमने pilot launch जो है वो हमने बीटा launch चतिसगड में किया था पिछले वर्ष अभी वो टेंडरिंग की process में है मेरा मुझे उमीद है कि इस वर्ष के खतम होने से पहले पहले तक उसको हम operationalize करें ताकि किसानों की नाकेवल सुझाव लिकिन शिकायते भी हम सुन सके और उन पर कारवाई भी सही समय रहते की जा सके हमारे किसानों का पहले रहता था ये परशानी का सबब कि भुखतान नहीं हो पाया है सही समय पर नहीं हो पाया है इसके लिए भी बदलाव हुए है इसी उचना में उस बदलाव के बारे में जिक्र करें देखे हमने ये फीडबैक लेते हुए कि भुखतान जो है जो क्लेम है वो क्या पूरे मिल पा रहे हैं नहीं मिल पा रहे हैं कई बार किसानों को पता ही नहीं चलता था कि हमारे क्लेम आये हैं कि नहीं आये हैं हमने एक special Digi Claim module जो है वो लाउंच कि जिसमें की जो कंपनी है जो क्लेम है एक तो पहले हमारे पोर्टल पे ही बनेगा और बनने के बाद जो कंपनी से पेमेंट किसान को जाएगी उसको भी हम ट्रैक कर रहे हैं तो ट्रैक करने के बाद डिजी क्लेम से किसान को एक मेसेज जाता है जिसमें कि उसको किस वर्ष का क्या क्लेम मिला है कितना मिला क्यों मिला वो complete detail उसको जाती है और साथ में एक link जाता है जहां वो हमारे portal पर आकर देख सके कि उसको किस किस चीज के लिए क्या क्या claim मिला है तो इससे एक बहुत ही अच्छा message फील में गया है आप यकीन मानिए मेरे अपने गाउं से मुझे 2-3 phone आए कि पहली हमें पता लगना शुरू हुआ है कि हमें claim मिल गया है कि कंपनी claim देती थी लेकिन क्योंकि उसको SMS नहीं मिला या कोई जानकारी नहीं मिली तो उन्हें पता ही नहीं चलता थी कि उनको claim मिल रहा है कि अब DG claim के माध्यम से यह claims बट रहे हैं और बिल्कुल ट्रांस्परेंटली और अगर पारदर्शिता से जा रहे हैं DG claim से ही मैं बताना चाहूंगा कि लग बग जब से launch हुआ भी हाल फिलाल ही launch हुआ है तो 3700 करोड रुपे के claim जो है वो 21 लाख किसानों को जा चुके हैं काफी ना कहीं इस बदलाव से काफी खुश है इस योजना में हमने जैसे आपने कहा 2016 से क्रियानवत की जा रही है तब से लेकर 2023 तक काफी बदलाव देखे हैं तकनीकों का भी काफी शमावेश हुआ है इस योजना में इस पर क्या कहना चाहेंगे मानिय प्रधानमंत्री जी का हमेशा से आहवान रहा है कि हम ज्याद से ज्यादा टेक्नोलजी और टेक्नीक का परयोग करें और इस योजना में हमारी कोशिश है कि जो उत्पादन में सी-सी की प्रोसेस है जो क्रॉप कटिंग एक्सपेरिमेंट होते हैं उसमें भी हम सैटलाइट की विदी से क्या उस उत्पादन को मेजर कर पाएं तो उसी के चलते अभी हाल फिलहाल में येस टेक येल्ड एस्टिमेशन सिस्टम बेस्ट अन टेक्नोलजी के नाम से एक पूरा मैनुवल निकाला गया है जिसमें की इजरो की कुछ संस्थाएं भी साथ मिलके स्टेट के साथ मिलके जो येल्ड की एस्टिमेशन उनके मॉडल बनाए गया है साथ ही साथ इसमें कृषी के लिए ही नहीं लेकिन डिजास्टर मैनेजमेंट और और सारी चीजों के लिए भी जो लोकल वेदर डेटा होता है उसको भी कलेक्ट करना बहुत जरूरी होता है चांकि जैसा मौसम की जानकारी रहेगी उसी हिसाब से ही कृषी चलती है तो उसके लिए एक winds करके पूरा network पूरे देश में खड़ा किया जा रहा है और ये winds का network जो existing हमारे AWS, automatic weather station और automatic rain gauges है उसको लगभग 4-5 गुना बढ़ाया जा रहा है और हमारी कोशिश यह है कि हर gram panchayat पे एक rain gauges लगे जो कि बारिश का मापन करे और हर block में एक automatic weather station लगे जो कि बारिश, temperature और humidity का measure ले ताकि हमारे पूरी country में एक standard का एक network बनाया जा रहा है तो ये बड़े projects जो है वो लिये जा रहे हैं इस योजना के थैप ताकि किसानों को ना केवल हम insurance दे लेकिन active जानकारी भी दें कि अगर कोई उनके यहां पर भारी बरसात होने वाली है और किसी तरह का problem आने वाली है तो जो मौसम का पूर्वा नुमान है वो भी उनको दिया जाए बिलको तो देखिए काफी तकनीके इसमें समिलत की जा रहे हैं जिससे हम कह सकते हैं कि अभी तक थोड़ी जो समस्याइं आती थी भुकतान करने में या फिर आकलन करने में भी उनसे भी निजात मिल पाएगा और हमारे किसानों को साफ तोर पर जितना नुकसान हुआ है उत प्रदान मंत्री फसल बीमा सब्ताह भी मनाया जाता है इसके वारे में क्या कहें गया है इन्रॉल्मेंट सीजन की शुरुआत में हमारी कोशिश रहती है कि हम राज्यवार प्रदान मंत्री फसल बीमा योजना का सब्ताह मनाएं और इस सब्ताह में सभी कंपनी सभी राज् फसल बीमा कराएं. हाल ही में इसका एक स्लोगन भी हमने अन्वेल किया है, फसल बीमा कराओ, सुरक्षा चक्रपाओ. तो हमारी कोशिश यह है कि जालत से जादा किसान इससे जुड़ें, ना केवल फसल बीमा सब्ता है, लेकिन फसल बीमा पाटशाला भी कराई जाती है, जिसमें किसानों को इसके बारे में जानकारी दी जाती है. और दो साल पहले हमने शुरू किया था मेरी पॉलिसी मेरे हाथ, यानि जो फसल बीमा की पॉलिसी है, उसका एक प्रेंट आउट जाके किसान तक पहुंचाया जाता है, ताकि उसको एक ही कागज के उपर अपनी पॉलिसी के बारे में हर एक चीज का पता लगे, और साथ में यह भी पता लगे, कि अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है, जैसे आपने कहा, तो मैंने किस नंबर पे कॉल करना है, कहां किसको बताना है, और उसकी ही लैंग्वेज में वो पॉलिसी का वितरन जो है, वो किया जा रहा है, जी बलकुद, देखिए हम कह सकते हैं कि कहीं ना कही जितने बदलाव हो रहे हैं, किसानों को और भी जाल्दा सहूलियत प्रदान करने के लिए ही यहां पर किये जा रहे हैं, और किसानों को इसे लाभ भी मिल रहा है, प्रदान मंतरी फसल बीमा योचना, हमारे किसानों की बीच काफी लोक प्रियर भी हो रही है, काफी साफत आप हमारे किसान को क्या संदेश देना चाहेंगे कि फसल बीमाई उचना क्यों करवाएं कितना जरूरी है काफी करोडों किसान जुड़े हैं लेकिन फिर भी कही ना कही एक वर्ग ऐसा है जो अभी से अच्छ होता है उनके लिए क्या कहेंगे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि इस बार हमने स्टेट गवर्मेंट्स के लिए भी कुछ मॉडल्स ऐसे लाए जिनकी वज़ा से स्टेट्स में भी बड़ा उच्साह देखने को हमें ला है महाराष्त्रा और अभराश्य जैसे जगाओं पहरहें जाह कर रहा हम अभी iana मैं पश्च कर ही रहा है तो में प्रदड़ में उत्साहिए और साथ में किसांओं में एक शुक्तक्त कि बढ़ चड़ कर दो अपना बाइम कराएं अच्छा बीमा क्यों कराएं इसके बारे मैं मै कहना चाहूंगा कि मौसम बदल रहा है ये सब हम जानते और मौसम में के बदलाव को देखते हुए कई तरह की आपदा जो है वो किसानों पर आती है और क्योंकि हमारे यहां पे छोटे और सीमान्त किसान हमारे क्रिशी में जादा है तो इसलिए अगर आपदा आए तो एकदम से वो बहुत ज्यादा बोज किसान पर डाल सकती है तो उसको देखते हुए अभी आपको विदित ही है कि हमारे प्रडोसी मुल्क पाकिस्तान में पूरे कंट्री में फ्लर्ट जाए तो उस तरह के मैं अलांकि दिल दहल जाता है ऐसी बात सोच के और तो पर फिर भी ऐसी ओकरेंस हमारे हां भी कभी भी हो सकती तो इसलिए किस को पहले से ही उसकी अपना बचाव करना चाहिए और भारत सरकार और राजय सरकारें कठा मिलकर ये एक बहुत अच्छी ओजना बढ़ा रहे हैं तो मेरा सब्सी से आगरे रहेगा कि फसल भीमा कराओ सुरक्षा चक्रपाओ बिलकुल बहुत अच्छे स्लोगन के साथ यहां ज़रूर चाहिए बिलकुल बहुत बहुत धनेवाद देना चाहेंगे सर आपका आपका आप यहां पर मारे सायत जुड़े आपने इतनी हम जानकारियां दी हैं सभी को जाग रुक के आए बहुत बहुत धनेवाद आपका किसान भायों बहनों आज के हमारे स्कारक्रों में बस इतना ही उमीद करते हैं कि ब्रधान मंत्री पसल बीमा योजना की जानकारियां जो भी हमने आप तक पहुँचाई हैं सभी आपके लिए फायदिमन साबित होई होगे साथ ही आपको बता दें कि अगर आपके पास है कोई सवाल या फिर कोई सुझाव हम तक पहाँ जा सकते हैं आप माधम है हमारी एमेल आईडी सरकार आपके साथ आटदुरेव जीमेल डाट कॉम आप फेस्बुक के जरी भी जोड़ सकते हैं फेस्बुक पर जाए हिंदी में टाइप कीजे सरकार आपके साथ हमारा पेच खुलेगा उसका आप इस्तमाल कर सकते हैं सवाल या सुझाव हम तक पहाँ चाने के लिए नीदी किसान कॉल सेंटर नंबर है 18000-13060 जिस पर सुमवार सिशनिवार सुब़ 6 बज़े से रात के 10 बज़े तक कॉल करके आप अपनी सवाल या सुझाव रिकॉर्ड करवा सकते हैं तो यसे के साथ किसान भायों बहनों आज के लिए बस इतना ही अगले अंग में फिर होंगे हाजर तब तक के लिए दीजे जाज़त लेकिन आप बने रहे दूर दाशन किसान पर नमस्कार